कैसे हैं आप सब। आज का जो टॉपिक है वो है कोशिकीय संरचना और ऊतक। इसके लिए मैं बता दूं कि ये जो छठवां अध्याय हम लोग पढ़ चुके हैं वो एकदम परिभाषा परिभाषा वाली टॉपिक्स थी और नॉर्मल डिटेल्स थी जीव विज्ञान के संबंधित। और आज का जो ये टॉपिक है वो भी नॉर्मल ही है और एकदम सिंपल सिंपल सा है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा। बहुकोशिकीय संरचना ऊतक। तो हम लोगों ने पढ़ा है छठवां अध्याय में कोशिका क्या है। तो कोशिका के बाद आता है ऊतक, क्योंकि कोशिका मिलकर क्या बनता है ऊतक, ऊतक बनता है अंग, अंग बनता है अंग तंत्र। तो ऊतक क्या है भाई, चलिए शुरुआत करते हैं हमारा टॉपिक है ना, कि कोशिका का समूह तथा उसके आसपास के वातावरण को सम्मिलित रूप से ऊतक कहते हैं। कोशिका का समूह तथा उसके आसपास के वातावरण को सम्मिलित रूप से ऊतक कहते हैं। कंफ्यूजन ये होती है कई जन कि कोशिका है वो कोशिका के जो समूह है उन्हीं को बस ही ऊतक बोलते हैं, ऐसा क्वेश्चन, ऐसा कंफ्यूजन होता है। बट आपको बता दूं कि कोशिका के समूह और उसके आसपास जो और द्रव्य पदार्थ उपस्थित रहते हैं या द्रव्य उपस्थित होते हैं, द्रव्य और पदार्थ तो एक ही है, तो द्रव्य उपस्थित रहते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं ऊतक। क्या बोलते हैं? ऊतक। तो कोशिका का समूह तथा उसके आसपास के वातावरण को सम्मिलित रूप से हम लोग क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। क्लियर हो गया। ऊतक के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य को लिखिए, ऐसा क्वेश्चन बनता है कि मतलब ऊतक का खोज किसने की थी, कैसे की थी, इसके बारे में, ठीक है। तो ऊतक की खोज सर्वप्रथम बिछट नामक वैज्ञानिक ने की थी। फ्रेंकोइस, मारी फ्रेंकोइस जेवियर बिछट, उसका पूरा नाम मारी फ्रेंकोइस जेवियर बिछट, ठीक है। तो बिछट नामक वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम मनुष्य के रोगग्रसित क्षेत्र की संरचना का अध्ययन किया। कोई भी मनुष्य है उसके जो रोगग्रसित क्षेत्र है, जिस क्षेत्र में रोग हुआ है उस क्षेत्र का अध्ययन किया। इस अवलोकन के पश्चात उन्हें गुथी हुई संरचना प्राप्त हुई। गुथी मतलब ऐसे एक में ऐसे गुथा हुआ था, गुथी हुई संरचना प्राप्त हुई, उससे उन्होंने ऊतक नाम दिया, ठीक है। तथा ऊतक को तीन भागों में बांटा गया, मतलब बांटा नहीं है ना, उनके द्वारा बांटा गया, बिछट के द्वारा बांटा गया। तो कितने भाग में देखिए, तो पहला नंबर का वे ऊतक जो रेशे के समान थे, रेशे के समान थे ऐसे, उसे फाइब्रस नाम दिया। वे ऊतक जो तरल के समान थे, तरल के समान नहीं लिखेंगे इसको हम लोग, तरल थे, सीधी बात। क्या बोलेंगे हम लोग? तरल, ठीक है, तरल। उसका डैश डाल दीजिए, जल लिख दीजिए, जल, वे ऊतक जो कि तरल के समान थे, तरल के समान कैसे हो सकता है, ठीक है। तो वे ऊतक जो कि तरल थे या पानी के जैसे थे, वे ऊतक जो कि तरल या पानी के जैसे थे उसे सीरस कहा गया। तीसरा, वे ऊतक जो कि चिपचिपे थे उसे म्यूकस कहा गया, ठीक है। तो इस प्रकार उन्होंने 30 तो ऊतक का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य बताइए, तो इतनी को ही लिखना है। चलिए आगे हम लोग चलते हैं ऊतक का समूहीकरण, मतलब कितने प्रकार के ऊतक है ये पौधे में भी जंतु में भी। तो हम लोग अभी एक्चुअली में पादप में पढ़ रहे हैं, ऊतक तो दोनों में होता है, लेकिन पादप के बारे में बात कर रहे हैं। तो प्रविभाजी उतक, विभज्योतकी भी बोलते हैं इसको, वे ऊतक जिनमें विभाजन की क्षमता पाई जाती है, मतलब उसमें विभाजन होती है, चाहे वो कोई भी विभाजन हो, विभाजन होती है, प्रविभाजी ऊतक कहलाती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए तने व जड़ के सिरों पर पाए जाने वाले ऊतक, मतलब जो तने और जड़ पाए थे, क्योंकि जड़ क्षेत्र और तना क्षेत्र ही बढ़ता है, बीच के क्षेत्र थोड़ा बढ़ता नहीं है, ठीक है, ओके। तो ये हो गया प्रविभाजी ऊतक। आगे हम लोग चलते हैं स्थायी ऊतक में। तो देखिए वे ऊतक जिनमें विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती है, सीधी बात उसका उल्टा है, लेकिन कुछ मात्रा में पाई जाती है, मतलब नहीं मात्रा में, नहीं के समान। तो वे ऊतक जिसमें विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती है लेकिन कुछ मात्रा में होती है, ठीक है, तो उसे स्थायी ऊतक कहते हैं, जैसे कि जाइलम और क्या है, फ्लोएम। एक्चुअली में मध्य भाग में पीत होता है, जैसे कि किसी भी पेड़ का हम लोग अनुप्रस्थ काट काटते हैं माना जाए तो ऐसे होगा पेड़ का अनुप्रस्थ काट, ठीक है। तो इसके बीच में होता है पीत और इसके आसपास होता है यहाँ पर संवहन पुल, वेस्कुलर बंडल, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है। तो ये भाग बहुत ही कम बढ़ता है ना, लेकिन द्वितीयक वृद्धि होती तो बढ़ती है। अब द्वितीयक वृद्धि क्या है पूछोगे तो ये आप लोग 11वीं में जाएंगे तब समझ आएगा, ठीक है। वैसे तो क्वेश्चन 9वीं 10वीं 11वीं BSc सब के लिए है एक्चुअली में, ठीक है, लेकिन आप लोग हर क्लास में अलग अलग तरीके से बताया जाएगा। तो ये हो गया स्थायी ऊतक, है ना। अब हम लोग चलते हैं सरल ऊतक में। कौन से ऊतक में चलते हैं? सरल ऊतक में। तो भाई आपको बता दूं कि सरल ऊतक किसका प्रकार है। अभी हम लोग पढ़ रहे थे स्थायी ऊतक। तो स्थायी ऊतक को दो भागों में बांटा गया है, एक तो सरल ऊतक में, ठीक है जी, एक तो सरल ऊतक में और दूसरा जटिल ऊतक में, ठीक है। तो पहला नंबर पर चलते हैं हम लोग सरल ऊतक में। सरल ऊतक क्लियर करिए कि वे ऊतक जिनमें एक ही प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं, एक ही प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, सरल ऊतक कहलाती है। क्या कहलाती है? सरल ऊतक। वे ऊतक जिनमें एक ही प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है सरल ऊतक कहलाती है, केवल एक ही प्रकार के, ठीक है, क्योंकि सरल है, सीधी बात है ना। अब सरल ऊतक को हम लोग फिर दो भागों में बांटे हैं, एक तो त्वचीय ऊतक में और एक तो भरण ऊतक में, ठीक है। त्वचीय ऊतक और कौन सा ऊतक? भरण ऊतक। तो पहला नंबर का हम लोग चलते हैं त्वचीय ऊतक में।
वे ऊतक जो पौधे के बाह्य आवरण की सुरक्षा का कार्य करता है, बाह्य आवरण में होता है ना सुरक्षा का कार्य, त्वचा संबंधित, त्वचा कहाँ होता है, बाहर होता है। तो वे ऊतक जो कि पौधे के बाह्य आवरण की सुरक्षा का कार्य करता है त्वचीय ऊतक कहलाता है। क्लियर हो गई, त्वचीय ऊतक है ना, ओके। दूसरा हम लोग चलते हैं भरण ऊतक। किसमें चलते हैं, भरण ऊतक। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग कि पौधे के विभिन्न अंगों का निर्माण का कार्य करता है, ठीक है। यह पौधे के विभिन्न भागों का या अन्य ऊतकों का व्यवस्थित करने का कार्य भी करता है। इसको और लिख दीजिएगा, पौधे के विभिन्न भागों के निर्माण का कार्य करता है तथा, ठीक है, ऊतकों के व्यवस्थित करने में मदद करने का कार्य करता है भरण ऊतक, ठीक है, भरण ऊतक कहलाता है। ये हो गया। ये तीन प्रकार के होते हैं, तीन तरह से होते हैं, एक मृदुतक पेरेन्काइमा, स्थूल कोणोतक कोलेनकाइमा और दृढ़ोतक स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। तो आपको बता दूं कि मृदुतक में अंतरकोशिकीय अवकाश पाए जाते हैं। मृदुतक मतलब पेरेन्काइमा, इसमें अंतरकोशिकीय अवकाश पाए जाते हैं, याद रखना, ठीक है। जो कोलेनकाइमा है इस सब में अंतरकोशिकीय अवकाश नहीं पाए जाते हैं, अंतरकोशिकीय अवकाश, ठीक है। और दृढ़ोतक है उसमें ना लिग्निन का जमा होता है। किसका जमा होता है, लिग्निन का जमा होता है। चलिए आगे हम लोग चलते हैं भरण ऊतक के बाद जटिल ऊतक। देखिए स्थायी ऊतक को दो भागों में बांटा गया था, सरल ऊतक और जटिल ऊतक, तथा सरल ऊतक को फिर दो भागों में बांटा गया था, त्वचीय और भरण में। अब आता है जटिल ऊतक। तो वे ऊतक जिनमें एक से अधिक प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं। सरल ऊतक में क्या बोले थे हम लोग, एक ही प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, है ना, है ना। यहाँ पर एक चीज आप क्लियर करिएगा, है ना, कौन सा ऊतक है, सरल ऊतक। वे ऊतक जिनमें एक ही प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, ये क्लियर होगी, एक ही प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, हो गया ना, सरल ऊतक। और अभी हम लोग पढ़ते हैं जटिल ऊतक। तो वे ऊतक जिनमें एक से अधिक प्रकार की ऊतक पाई जाती है, यहाँ पर ऊतक गलत लिख दिया, यहाँ पर कोशिका लिखना है अपने को, क्या लिखना है, कोशिका, ठीक है। वे ऊतक जिनमें एक से अधिक प्रकार के कोशिका पाए जाते हैं जटिल ऊतक कहलाते हैं, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया जटिल ऊतक। आगे हम लोग चलते हैं जाइलम। क्या कहते हैं, जाइलम। तो वे ऊतक जो कि जल एवं खनिज, ज से ज, ज से ज, सीधी बात, ज से जाइलम, ओके। तो वे ऊतक जो कि जल एवं खनिज लवणों का संवहन का कार्य करता है जाइलम कहलाती है। वे ऊतक जो कि भोज्य पदार्थों का संवहन करती है फ्लोएम कहलाती है। अब जल और खनिज पदार्थ अलग है ना, और भोज्य पदार्थ अलग है, ठीक है। जैसे कि C6H12O6 glucose है, ठीक है। तो ये अलग अलग तरीका से होता है जाइलम और फ्लोएम का, क्लियर हो गया।
ये जाइलम और फ्लोएम हो गई है ना, ये क्या है, पादप ऊतक का समूहीकरण था, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं जंतु ऊतक का समूहीकरण। तो जंतु ऊतक बहुत लंबा जाता है, देखिएगा ध्यान से एक एक पॉइंट को। तो सबसे पहले आता है त्वची ऊतक। जंतु को तो हम लोग चार भागों में बांटेंगे। त्वची ऊतक आपको पहले बता देता हूँ, त्वची ऊतक, संयोजी ऊतक दो, तीसरा आ जाएगा ये पहला त्वची ऊतक, दूसरा संयोजी ऊतक, तीसरा आ जाएगा आपका पेशी ऊतक, पेशी ऊतक, ठीक है। और चौथा आ जाएगा तंत्रिका ऊतक, तंत्रिका ऊतक, ठीक है। तो ये चार पढ़ेंगे हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं त्वची ऊतक में, ठीक है। और सब ऊतक को कुछ ना कुछ और भागों में बांटते जाएंगे, इसको ध्यान रखिएगा। पहला त्वची ऊतक, दूसरा संयोजी ऊतक, तीसरा पेशी ऊतक और चौथा तंत्रिका ऊतक, है ना। अब चलिए हम लोग पहला नंबर चलते हैं त्वची ऊतक में। वे ऊतक जो कि शरीर के विभिन्न अंगों की सुरक्षा करने का कार्य करती है। शरीर के विभिन्न अंगों के मतलब त्वचा है ना, बाहर की ओर है ना, ठीक है, तो वो शरीर के बाह्य अंगों के सुरक्षा का कार्य करता है, सीधी बात त्वची ऊतक कहलाता है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मुंह की आंतरिक सतह, मुंह की जो आंतरिक सतह है उसमें पाए जाने वाले ऊतक, त्वचा की सतह पर ऊतक, वृक्क की नलिका पर पाए जाने वाले ऊतक, ये सब है त्वची ऊतक का उदाहरण है। दूसरा हम लोग चलते हैं संयोजी ऊतक में। त्वची ऊतक को और अन्य भागों में बांटा नहीं गया है। चलते हैं हम लोग संयोजी भागों में, संयोजी ऊतक में। तो संयोजी ऊतक के बारे में देखिए, वे ऊतक जो कि शरीर के विभिन्न अंगों के को सुव्यवस्थित करने का एवं जोड़ने का कार्य करती है। संयोजन करना, संयोजी का मतलब संयोग करना, दो हड्डी को जोड़ता है, दो ऊतक पदार्थों को जोड़ता है, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो एक्चुअली में हम लोग अभी चलेंगे तो संयोजी ऊतक के अंतर्गत एक कंकाली ऊतक भी पढ़ेंगे। तो अभी केवल छोटे छोटे बात को समझिए पहले कि वे ऊतक जो कि शरीर के विभिन्न अंगों को सुव्यवस्थित, जब जुड़ेगा मतलब सुव्यवस्थित होगा एवं जोड़ने का कार्य करता है। ये तो क्लियर हो गया आपको, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं संयोजी ऊतक को चार भागों में बांटते हैं। संयोजी ऊतक को कितने भागों में बांटते हैं? चार। देखिए हम लोग कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, क्लियर करिएगा। ऊतक को, जंतु ऊतक को हम लोग चार भागों में बांटते हैं। पहले त्वची ऊतक, संयोजी ऊतक, ठीक है, और तीसरा पेशी ऊतक, और चौथा क्या है, तंत्रिका ऊतक। तो उसमें से पहला हम लोग चले गए त्वची ऊतक, कंप्लीट हो गया। अब दूसरे हम लोग चल रहे हैं संयोजी ऊतक में, उसके बाद हम लोग चलेंगे तीसरा में चलेंगे हम लोग पेशी में, और चौथा में चलेंगे तंत्रिका ऊतक। तो ये तीसरा और चौथा को अभी छोड़िए, ठीक है। अभी हम लोग केवल दूसरा में जा रहे हैं। तो दूसरा में कौन है? संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक का परिभाषा दे दी मैंने। अब संयोजी ऊतक को फिर चार भागों में बांटता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो चार भागों में पहला नंबर का भाग है अंतराली ऊतक। कौन सा ऊतक? अंतराली ऊतक। वे ऊतक जो कि आंतरिक अंगों को सहारा देने का कार्य करती है, अंतराली ऊतक कहते हैं। सीधी बात, आंतरिक अंगों को सहारा देगा मतलब क्या कहलाएगा? आंतरिक अंतराली ऊतक कहलाएगा, ठीक है। जैसे कि इसको एग्जाम्पल को इसको मत लिखना, एग्जाम्पल को मैं बता रहा हूँ। एग्जाम्पल आप लिखना कि अंतराली त्वचा मत लिखना, त्वचा के मध्य, पहला उदाहरण त्वचा के मध्य लिख देना, ठीक है, त्वचा के मध्य। और दूसरा उदाहरण लिख लेना आप लोग, अंतरंगों को लिखेंगे तो भी चलेगा, इसको त्वचा बस नहीं मत लिखना है, त्वचा के मध्य लिखना है, ठीक है। इसको अंतरंगों मतलब अंतर अंगों, पेशियां भी लिख सकते हैं आप लोग एक उदाहरण में, पेशियां, ठीक है। तो तीन उदाहरण देख लेना, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर में आता है वसी ऊतक। ये कौन सा ऊतक का भाग है भाई? संयोजी ऊतक का भाग, दूसरा भाग है, ठीक है। वे ऊतक जो कि शरीर के ताप को नियंत्रित करता है तथा साथ ही साथ शरीर के अंगों में होने वाले झटकों से सुरक्षा का कार्य करता है, वसी ऊतक कहलाता है। सीधी बात है, ये भी कहाँ पाया जाता है? त्वचा के नीचे की सतह, अर्थात त्वचा के नीचे पाया जाता है वसी ऊतक, ठीक है। तीसरा आता है तरल ऊतक। कौन सा ऊतक आता है? तरल ऊतक। ये पूरा संयोजी ऊतक का भाग है ना, याद रखिएगा। तो वे ऊतक जो कि शरीर के ताप को नियंत्रित करती है, चलिए यहीं पर देखिए क्लियर कर लेते हैं। वो भी क्या करता है? शरीर के ताप को नियंत्रित करता है, ये भी शरीर के ताप को नियंत्रित करता है। तो फर्क क्या है? वे ऊतक जो कि शरीर के ताप को नियंत्रित करता है तथा साथ ही साथ, ये देखिए यहाँ पर देखिए साथ ही साथ, यहाँ पर भी लिखा है साथ ही साथ, साथ ही साथ शरीर के अंगों में होने वाले झटकों को सुरक्षित करता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा बदल जाएगा। वे ऊतक जो कि शरीर के ताप को नियंत्रित करती है, ये तो क्लियर हो गया, सेम सेम है, तथा साथ ही साथ CO2 तथा O2 के संवहन में सहायक होती है, ये तो तरल ऊतक है वो, ठीक है। उदाहरण के लिए रक्त और क्या है, लसिका, तरल पदार्थों को शरीर तक पहुंचाती है ना, ओके, रक्त। तो तीन पॉइंट क्लियर हो गया तरल ऊतक। चौथा हम चलते हैं हम लोग कंकाली ऊतक में, ठीक है। तो वे ऊतक जो कि शरीर का ढांचा बनाती हैं, सीधी बात है कंकाल जी, कंकाल है वो क्या करेगा? शरीर का ढांचा बनाएगा। शरीर का ढांचा मतलब एक प्रकार से मनुष्य कैसे बनता है, हाइटेड, सांघर मोंघर जवान, है ना। <laughs> तो इस तरह से कंकाली ऊतक है क्या करता है? शरीर का ढांचा बनाता है, ढांचा बनाता तथा गति में सहायता करता है। गति में सहायता, किसके गति में सहायता करता है भाई, है ना। मतलब मनुष्य चल पाता है किसके कारण चल पाता है? एक्चुअली में जो हड्डियां हैं उन्हीं के कारण ही चल पाती है। अगर शरीर में केवल मांस ही मांस रही तो मस्त नहीं चल सकता, मनुष्य नहीं चल सकता, ठीक है। तो वे ऊतक जो कि शरीर का ढांचा बनाती तथा गति में सहायता करती कंकाली ऊतक कहलाती है। जैसे कि अस्थि और क्या है, उपास्थि। अस्थि और उपास्थि का अलग अलग परिभाषा आता है, ठीक है। अस्थि कठोर होता है, उपास्थि थोड़ा सा लचीला होता है। चलिए आगे हम लोग चलते हैं, चौथा नंबर तो क्लियर हो गई, ठीक है। अब हम क्या पढ़ रहे हैं? जंतु ऊतक। जंतु ऊतक में पहला आया था त्वची ऊतक, दूसरा नंबर का आया था संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक को चार भागों में बांट चुके हैं हम लोग, किस किस में? अंतराली में, वसी में, तरल में और कंकाली में, ठीक। अब थर्ड नंबर का आता है पेशीय ऊतक, ये तीसरा नंबर का पेशी ऊतक।
ठीक है, तो वे ऊतक जो शरीर के विभिन्न अंगों को गति देने का कार्य करती है पेशी ऊतक कहलाती है। देखिए उसको हम लोग क्या लिखे थे, कंकाली ऊतक को गति में सहायता करता है, और एक्चुअली में पेशियां पूरा शरीर के विभिन्न अंगों को मोड़ती है, कहा जाए हाथ की उंगलियों को मोड़ने का कार्य करती है, खींचने का कार्य करती है, सब कार्य कौन करती है, पेशी ऊतक करती है। और जो कंकाली ऊतक है वो केवल सहायता करती है। तो वे ऊतक जो कि शरीर के विभिन्न अंगों को गति देने का कार्य करती है पेशी ऊतक कहलाती है। कौन सी ऊतक कहलाती है? पेशी ऊतक कहलाती है। ये तो क्लियर हो गया आपको। आगे हम लोग चलते हैं तंत्रिका ऊतक। चलिए तो आपको बताता हूँ कि यहाँ पर एक चीज़ और बताता हूँ कि पेशी ऊतक को हम लोग तीन भागों में बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? तीन भागों में। ठीक है, पेशी ऊतक को हम लोग कितने भागों में बांटते हैं? तीन भागों में। पहला रेखित पेशी, अरेखित पेशी और हृदय पेशी। ठीक है, इसको हम लोग छठवां अध्याय में पढ़ चुके हैं, तभी से एक बार मैं बता देता हूँ और कि इस पेशी ऊतक को हम लोग पेशी ऊतक को तीन भागों में बांटते हैं। पहला रेखित पेशी, ठीक है, दूसरा आएगा अरेखित और तीसरा आ जाएगा हृदय या हृदय पेशी। एक एक लाइन में बता रहा हूँ सबको कि वे ऐसी जो कि इच्छा हमारी इच्छा के अनुरूप कार्य करती है रेखित पेशी कहलाती है। वे पेशी जो कि हमारी इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करती है अरेखित पेशी कहलाती है। वे रेखी जो कि हमारी इच्छा के अनुरूप कार्य तो नहीं करती है, ठीक है, हृदय पेशी भी क्या है, अरेखित पेशी की तरह ही है। ठीक है, ओके, तो वे पेशी जो कि हमारी इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करती है अरेखित पेशी कहलाता है, और वे जो कि हमारी इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करती वो भी अरेखित पेशी हृदय पेशी कहलाती है। और ये जीवन पर्यंत कार्य करती है। यदि इसका कार्य करना बंद हो जाएगा तो एक्चुअली में जीवन ही समाप्त हो जाएगी। ठीक है, रेखित पेशी का उदाहरण कौन है? हाथ, पैर, गर्दन आदि की पेशियाँ। अरेखित में क्या है? श्वास नली है, रक्त वाहिनियाँ है आदि की पेशियाँ। और हृदय पेशी में सीधा हृदय की पेशियाँ, हृदय की दीवार में पाई जाने वाली पेशियाँ। तो ये आपका कंप्लीट हो गया पेशी ऊतक। अब लोग लास्ट चलते हैं हम लोग तंत्रिका ऊतक में। कौन से ऊतक में? तंत्रिका। तो वे ऊतक जो कि शरीर के विभिन्न अंगों में संवेदना और उद्दीपनों का संवहन करने का कार्य करती है तंत्रिका ऊतक कहलाती है। संवेदना उसको ले जाती है, जैसे कि माइंड है वहाँ सद्य कौन ले जाता है? ये तंत्रिका ऊतक पूरे शरीर भर में फैल होती है। तंत्रिका कोशिका की संरचना भी पढ़ेंगे आगे देखना, ठीक है, आगे आप आगे क्लास में। तो ये हो गया तंत्रिका ऊतक। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो गया आपका 7 अध्याय, और 7 अध्याय के अंतर्गत मृदुतक को ही बताना होता है। त्वची ऊतक को बता दिए हम लोग, मृदुतक, स्थूल कोणतक और दृढ़ ऊतक को, ठीक है, ऊतक के कार्य को। लेकिन यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो पाया है ना, क्योंकि इतने में पूरा कंप्लीट हो गई ये अध्याय, इसी के अंतर्गत यही आती है, ठीक है। तो हो सके तो कुछ और क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं, है ना। और मैं अभी लगभग लगभग जंतु ऊतक और पादप ऊतक वाला जो अध्याय है उसमें से एक क्वेश्चन और था, लेकिन नहीं बता पा रहा हूँ उसको, मृदुतक और स्थूल कोणतक को और ऊतक के कार्य। तभी एक लाइन में बताता हूँ ऊतक के क्या क्या कार्य है उसको, ठीक है। ऊतक के कार्य के रूप में पहला नंबर का कार्य देखिए, ऐसे कि लगभग लगभग ना सभी कार्य उसके ऊतक के है ना, वो पूर्णतः कोशिका पर निर्भर होती है। तो ऊतक के कार्य के अंतर्गत देखेंगे तो बहुत सारे कार्य होते हैं, ठीक है, क्योंकि ऊतक क्या करते हैं, कोशिकाओं का समूहीकरण का कार्य करता है, है ना। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़े इसको, है ना। सीधा हम चलते हैं अभ्यास में। तो अभ्यास में देखिए, पादप ऊतकों का संवहन के आधार पर किया गया है समूहीकरण है, जाइलम एवं फ्लोएम। ये आपके प्रश्न उत्तर में मिलेगा। संवहन कौन करता है बोलेंगे, सीधी बात, तो जाइलम फ्लोएम। ऊतक है कोशिका एवं उसके आसपास के द्रव, ठीक है, हो गया। तीसरा, लिग्निन का जमा किस ऊतक में आता है, स्क्लेरेन्काइमा। खाली स्थान भी देख लीजिए, संवहन जाइलम, संवहन एवं जाइलम ऊतक पौधे में पाए एवं खनिज लवणों का संवहन करता है। सीधा जाइलम, ठीक है, संवहन लिखने की जरूरत नहीं है। दूसरा, उपकला ऊतक मुंह की भीतरी सतह में पाया जाता है, भीतरी सतह में पाया जाता है। शरीर के विभिन्न अंगों को गति एवं सहारा देने का कार्य पेशी एवं संयोजी ऊतक करते हैं। ऊतक से आप क्या समझते हैं, अध्याय के पहले पृष्ठ में है, यहाँ पर मैडम जी ने बताया है कि अध्याय के पहले पृष्ठ में है, ठीक है। चलिए, एक बच्ची का है ये राइटिंग। क्या है, आजकल मैं लिखने में थोड़ा सा आलसी हो गया हूँ, तो ज़्यादा लिखता नहीं हूँ, दूसरे के लिखा का यूज़ करता हूँ, ठीक है। ओके, आगे देखिए, किन्हीं तीन ऊतकों के कार्य को अपने शब्दों में लिखिए। ऊतक के कार्य, सीधी बात है। त्वची ऊतक, वे ऊतक पौधे के विभिन्न अंगों के बाह्य आवरण का निर्माण का सुरक्षा कार्य करता है, क्लियर। जलम, ये जल एवं खनिज लवण का सेवन करता है। फ्लोएम भोज्य पदार्थों का सेवन करता है। जटिल ऊतक है, जटिल ऊतक है, ये भी, ये त्वची ऊतक है, ठीक। पांचवा क्वेश्चन, बहुकोशिकीय जीवों में ऊतक में श्रम विभाजन का महत्व बताइए। इसको आप लोग क्लिक कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको समझाऊंगा नहीं, ठीक है।
ठीक, स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि प्रश्न उत्तर को समझाया नहीं जा सकता, समझा सकते हैं लेकिन इतना टाइम नहीं होता है ना। ये प्रश्न उत्तर भी देख लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए। अगला प्रश्न उत्तर है, रक्त को संयोजी ऊतक क्यों कहा जाता है? क्योंकि संयोजन का कार्य करता है भाई, है ना। ये प्रश्न उत्तर शायद ही आपको कहीं भी की वगैरह में मिलेगा क्योंकि ये नेट से निकाली गई प्रश्न उत्तर है। ठीक है, इसको भी आप लिख लीजिए, रक्त को संयोजी ऊतक क्यों कहा जाता है, स्क्रीनशॉट मारिए और फिर देखते रहिए। ठीक है, या तो पॉज करके देखते रहिए, लिखिए। ये आठवां, ऊतकों के अध्ययन के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य पर एक टिप्पणी लिखिए, अध्याय के प्रथम पृष्ठ में है। तो सबसे पहले मैंने बताया था ना फाइब्रस, म्यूकस वगैरह, वही वाला है। ठीक है, 10वां, ऊतकों की संरचना एवं कार्य का आपस में घनिष्ठ संबंध होता है, इस कथन को समझाइए। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, या तो ब्राउज करके देख लीजिए, इसको उत्तर है। पादप ऊतक के समूहीकरण को इनके कार्य विशेषताओं के ध्यान में रखते हुए बताइए। समूहीकरण को हम लोग बता चुके हैं, मतलब पादप ऊतक को A to Z, अभी पादप ऊतक हम लोग पढ़े ना, उसको A to Z वर्णन करना है। ठीक है, रंध्र का सचित्र वर्णन करिए। देखिए इसको भी आप लोग क्लियर करिए और स्क्रीनशॉट कर लीजिए, पॉज करिए। ठीक है, ये रंध्र का चित्र है। ठीक है, एपिडर्मल कोशिकाएं, आंतरिक, ये छिद्र, बाह्य भित्ति, ये क्लोरोप्लास्ट। ये पादप जंतु तक के कार्यों में समानता बताइए, है ना। इसको भी क्वेश्चन को आप स्क्रीनशॉट करिए या तो पॉज करके लिख सकते हैं। इस तरह से 7 अध्याय भी कंप्लीट हो गया। ठीक है, वीडियो को आप लोग शेयर कर सकते हैं किसी भी अन्य स्कूल, अन्य यूनिवर्सिटी जो भी है, ये सबके लिए उचित है। बीएससी के लिए भी ये क्वेश्चन आ सकते हैं। तो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। वैसे सब्सक्राइब हमारे स्कूल के लोग बहुत कम करते हैं।